गजी दोस्तों सब्स्रायब करें सब्सक्राइब असब पहले देखने के लिए अपने मोबाईल पर इस बैल आइकन पर क्लिक करें दोस्तो्तों स्वाधत है आपका चैनल में और आज की इस वीडियो में आप देखेंगे के Redmi 6 Pro जो है उसका MI Account और Google Account आप किस तरह से Miracle Box से निकाल सकते हैं तो सबसे पहले आपको Miracle to loop in करना होगा चलिए Miracle to loop in करते हैं उसको आपको दिखाते हैं कि किस तरह से MI Account और Google Account जो दोनों ही बहुत है असानी से आप Miracle Box से अनलोग कर सकते हैं सबसे पहले तो मुवाइल को आपको इडियल मूट में करेक्ट करना है और जब आपका इडियल मूट को आपका इडियल मूट करने के बाद आपको यहां पर मेरिकल टूल में क्वेलकम टूल को स्लेट करेंगे करने के बाद आपको यहां पर सावमी स्लेट करना है आपको पोर्ट पर क्लिक करके आप जो एडियल मूट नौहजर आट पोर्ट को स्लेट कर लेंगे आपको तो नौहजर आट पोर्ट नहीं कर रहा है यहां पर समसंब को स्लेट कर लेना है और इसके बाद यहां पर सामीों आपको स्लेट करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको model नमर जो है Redmi 6 Pro Global ठीक है इसको आपको स्लेट करना है अगर आपका boot नमर परफेक्ट नहीं होगा तो mobile नहीं होगा तो boot नमर जो है perfect स्लेक्ट होना चाहिए तभी आपका mobile अनलोग होगा तो Redmi 6 Pro Global आप यहाँ पर देख सकते हैं मैं आपको जूम करके दिखा जाता हूं यहाँ आप Redmi 6 Pro Global इसको आपको स्लेट करना है उसके बाद एक्स्ट्रा पर क्लिक करना है अगर आपके पास MI अकॉन लगावा है मुबाइल में तो MI अकॉन पर चेक लगाना है सबसे उपर में इस्ट्राट पर क्लिक करना है MI अकॉन रिमूव हो जाएगा बहुत यह सानी से दोस्तों आप देख सकते हैं कि MI अकॉन बहुत ही आसानी से जो है इसका उनलोग हो चुका है अगर मान के चली अगर आपको Google अकॉन अनलोग करना है ठीक है मान के चली अगर मोबाइल में दुबार Google अकॉन आता तो आपका गूगल अकॉन भी जो है वो अनलोग हो जाएगा दोस्तों कर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक जरूर करें और शेयर करें फेस्बुक वर्टसप पर अपने दोस्तों के साथ और आपने हमारे चैनल को अभी तो सब्स्राइब नहीं किया है सब्स्राइब कर ले मिलते हैं आपसे नेक्स वीडियो है तब तो प्लेब आए